आज पर दिन के शुरुवात होती हैं हलके फुलकी सी जॉगिंग के साथ अभी हमारे यां हलके से सर्दिन स्टार्ट हो चुकी है इसलिए सरील को अच्छे से वाम अप करने के लिए जॉगिंग सबसे बेस्ट रास्ता है इसलिए मैं जोगिंग के 10 राउंड करती हूं इसके बाद मैं सूर्य नमस्कार के 10 काउंट करती हूं जो कि अपने आप में फूल बॉड़ी एक्सरसाइज है फिल में 10-15 मिनिट साइकल जलाती हूं वर्काउट के बाद नान करके मैं सीधा पहुंच जाती हूं तो सुबह से ही मेरा चेहरा बहुत ही ज्यादा डल फिल कर रहा था तो मैंने सोचा क्यों ना आज कोई ऐसा फेस मास्क ट्राइ किया जाए जो कि मेरे चेहरे पर इंस्टन्ट ग्लो ला दे मैं आज आप सबके साथ वही रेमेडी शाय करने वाली हूं जो कि मैं ज्यादा तर यूज करती हूं जब भी मेरे पास कम टाइम होता है या स्किन प्र जैसे कि आप सब अभी देख रहे हैं मेरे चेहरे पर कोई भी मेक अप नहीं है चेहरे को अच्छी तरह से वाश करने के बाद आप इस फेस पैक को डाइक अपने फेस पर अप्लाई कीजिए जिस तरह से मैं अप्लाई कर देती हूं मैं डाइरेक इसको अपने हाथों के जरी अप्लाई कर रहे हूं अगर आप चाहे तो किसी ब्रश या स्पैचुला से भी अप्लाई कर सकता है आप देख सकते हैं वाश के बाद मेरा चाहरा कैसे ग्लो कर रहा है अब हम इस पर सीरम लगाएंगे सीरम के लिए मेरे पास है य मैं आप अप्लाई करते हूं कुछ ऐसे मुझे ऐसे लगाना अच्छा लगता है कोई भी फेस पैक आप लगाएं उसके बाद आप जो है इसकीन के बिल्कुल भी स्किप ना करें कई फेस पैक जो होते हैं वह हमारे स्किन को बिल्कुल ही ड्राइ कर देता है इसलिए सब्सक्राइबन हो गया होगा तीन-चार सालों से इसको यूज कर रही हूं मैं बहुत ही कम मेरी स्कीन बहुत ही ओईली है मुझे बहुत ही जल्दी पिंपल वगएरा निकल जाता है इसलिए मैं बहुत ही कम मुश्राइजर लगाते हूं टड़ा रेड़ी काम के समय में मार्केट चले जाती हूं क्योंकि आज सनीवार है हमारे आपे स्पेशल सनीवार के दिन बाजार लगता है